Hello friends, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। आज की वीडियो हमारी बहुत ही ख़ास है, बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत ही स्पेशल है। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ खास और कुछ स्पेशल। आज की वीडियो में बताएंगे कि अचानक से शनिदेव आपको कौन सी चार खुशखबरी देने वाले हैं, आखिर क्या कह रहे हैं शनिदेव, किस तरह के कार्ड्स आपके लिए ओपन हो रहे हैं, किस तरह की कंडीशंस आपके लिए क्रिएट हो रही हैं, शनिदेव आखिर आपसे क्या कहना चाहते हैं, Tarot कार्ड आखिर आपसे क्या कहना चाहते हैं, आखिर क्या लिखा है आपकी किस्मत में। सब शुरुआत करेंगे बहुत जल्दी। जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के हर हर महादेव का नाम लेकर। स्क्रीन पर देखिए, सबसे पहले आपको स्क्रीन पर दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, नंबर वन, नंबर टू। इन दोनों में से जो भी नंबर आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, जो भी नंबर आपको अच्छा लग रहा हो, जल्दी से आप उसे चूज़ कर लें। उसके बाद हम देखेंगे क्या लिखा है आपकी किस्मत में। तो चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। बहुत ही खास और महत्वपूर्ण वीडियो देख लेते हैं। टैरो कार्ड्स यूनिवर्स की तरफ से क्या आपको कंडीशंस आज क्रिएट होने वाली हैं। तो शुरुआत कर लेते हैं दोस्तों बिना किसी देरी के हर हर महादेव का नाम लेकर के, जो बताएंगे कि शनिदेव आपसे नाराज़ है या खुश हैं, आखिर वो आपको कौन सी चार खुशखबरी देने वाले हैं, आखिर क्या कहना चाहते हैं शनिदेव आपसे, हम समझ लेते हैं। तो स्पेशल वीडियो है, महत्वपूर्ण वीडियो है, प्लीज़ वीडियो को आप ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा, स्किप मत करिएगा, एंड तक आप इस वीडियो को देखिएगा, बहुत ही खास वीडियो। चलिए फर्स्ट नंबर की बात कर लेते हैं। जिन्होंने भी फर्स्ट नंबर चूज़ करा उनके लिए देख लेते हैं क्या कह रहे हैं Tarot कार्ड, शनिदेव क्या कह रहे हैं, क्या लिखा है आपकी किस्मत में और आखिर कौन सी चार खुशखबरियाँ आपका इंतज़ार कर रही है। तो जिन्होंने भी फर्स्ट नंबर चूज़ करा है, देखिए सबसे पहले तो आज हम आपके लिए कुछ फीलिंग्स लेकर के आए हैं। आज हम अलग अलग तरीके से रीडिंग करने वाले हैं। आज हम आपकी रीडिंग करेंगे कार्ड्स से ना हो करके, कार्ड्स ओपन करने के बाद में कार्ड्स को देखकर जो भी फीलिंग आ रही है हमारे माइंड में, जो भी संकेत हमें दिख रहे हैं यूनिवर्स की तरफ से, जो भी कंडीशंस क्रिएट हो रही है माइंड में, वो हम आपको बताएंगे। तो प्लीज़ ध्यान से वीडियो को सुनिएगा। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और आज की वीडियो आपके लिए बहुत सही भी साबित होने वाली है। स्पेशली वीडियो है आज की, प्लीज़ इसे ध्यान से सुनिएगा। इस वीडियो को बनाने में थोड़ा समय लगता है क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी टेक्निक्स होती है, बहुत सारी चीज़ें समझनी पड़ती है और बहुत सारी चीज़ों का नॉलेज भी लेना पड़ता है कि किस तरह से हम फील करेंगे, किस तरह की कंडीशंस हमारे माइंड में क्रिएट होगी, सब कुछ देखना पड़ता है। तो जिन्होंने फर्स्ट नंबर चूज़ करा है उनके लिए एक फीलिंग आ रही है माइंड में कि फ़िलहाल आपका समय जो चल रहा है बहुत अच्छा चल रहा है।
खुशियों भरा वातावरण है, खुशियाँ हैं, टेंशन कोई नहीं है, दिक्कत कुछ नहीं है, लाइफ बहुत अच्छी चल रही है, बिना प्रॉब्लम के चल रही है, बिना टेंशन के चल रही है। तो ज़्यादा लोड नहीं लेना, ज़्यादा घबराना नहीं है, ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, रिलैक्स रहना है और जीवन में हमेशा आगे बढ़ने पर ध्यान देना है। समय पूरी तरह से आपके पक्ष में है, पूरी तरह से आपके लिए समय को आप यूँ बोले तो आपके लिए ही आया है समय। ये समय आपको बहुत सारी चीज़ें दे करके जाएगा, ये समय बहुत सारी उम्मीदें लेकर के आया है, बहुत कुछ दे करके भी जाएगा। समय की अगर हम बात करें तो ये चार खुशखबरियाँ आपके लिए लेकर के आया है। पहली खुशखबरी ये लेकर आया है दोस्तों, आपके घर में एक सकारात्मक माहौल क्रिएट होगा किसी व्यक्ति के आने से, खुशियाँ ही खुशियाँ आएगी। तो जो कलहश की कंडीशन थी वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी, जो टेंशन था वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा, जो माहौल टेंशन वाला चल रहा था वो खुशियों में तब्दील हो जाएगा। यानी कि कुल मिलाकर के बहुत अच्छा समय उस व्यक्ति के आने से आपकी ज़िंदगी में शुरू होने वाला है। बहुत जल्दी आपकी लाइफ में आपको मज़ा आने वाला है। लाइफ आपकी बहुत कीमती है, बहुत ही अच्छी ज़िंदगी फ़िलहाल ईश्वर ने आपको दे रखी है। आप ये देखिए कि आपसे नीचे वाले लोग किस तरीके से वर्क कर रहे हैं, कैसे रह रहे हैं। आप हमेशा अपने से ऊपर वाले लोगों को देखते हैं जो कि सही नहीं है। अच्छी लाइफ है, ईश्वर की तरफ से अच्छी कंडीशन है फ़िलहाल आपकी, तो आपको इतना ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए, इतना ज़्यादा लोड नहीं लेना चाहिए, ठीक है। तो चलिए सेकंड नंबर की खुशखबरी की बात करते हैं कि सेकंड नंबर की खुशखबरी क्या है। तो सेकंड नंबर की खुशखबरी यही है दोस्तों कि आपके जीवन में कहीं ना कहीं से कोई धन लाभ होने वाला है, कोई ऐसी कंडीशंस क्रिएट होने वाली है कि आपको धन लाभ होगा और ये धन लाभ आपकी जो फाइनेंशियल कंडीशन है उसको सुधारने वाला है और फाइनेंशियल कंडीशन को सुधारने के बाद में आपके जीवन में एक बड़ा बदलाव करने वाला है, आपकी मेंटेलिटी में सुधार करने वाला है, आपकी सोच में सुधार करने वाला है, ठीक है। तो ये धन लाभ भी आपके बहुत काम आने वाला है, इसलिए बिल्कुल टेंशन ना ले, रिलैक्स रहें। इस बीच ये लाभ का मौका मत छोड़िएगा। अगर कहीं इन्वेस्ट करा है और वहाँ सेल करना अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है तो आप सेल ज़रूर कर दीजिए। इस बीच समय भी आपका कीमती दिखाई दे रहा है। इस कीमती समय का जितना हो सके अच्छे से आप इंतज़ार करिएगा और कीमती समय को यूज़ करने की कोशिश भी आप करिएगा, ठीक है, क्योंकि कीमती समय दोबारा फिर हमारे जीवन में लौट करके नहीं आएगा। अब हम बात कर लेते हैं थर्ड नंबर की गुड न्यूज़ की। तो थर्ड नंबर की गुड न्यूज़ दोस्तों, आपके जीवन में एक बहुत सच्चा और अच्छा मित्र आने वाला है जो आपको सही गलत के फैसलों से रूबरू कराएगा, जो आपको बताएगा कि जीवन में जीने का सलीका क्या है, किस तरह से ज़िंदगी जी जाती है, किस तरह की लाइफ कंडीशन क्रिएट होती है हमारे जीवन में, किस तरह से हमें कर्म का फल मिलता है और हमें किस तरह से कर्मों का ध्यान रखना है। सारी चीज़ें क्लियर होगी तो बिल्कुल टेंशन ना ले, लोड ना ले हैं।
जो थर्ड नंबर की जो हमने बात बताई है, ये आपके जीवन में आपको सक्सेस भी दिलाएगी और कहीं ना कहीं ये मित्र, ये व्यक्ति आपको बहुत सारी चीज़ों से इस तरह से अवगत कराएगा कि जो आपकी आंखों के पर्दे थे, जो झूठ आपके सामने आ रहा था, वो अब सच में बदलने वाला है। तो बिल्कुल लोड ना ले, बिल्कुल टेंशन ना ले। जीवन में हमेशा आगे बढ़ने पर फोकस करें, लाइफ में हमेशा प्रोग्रेस करने की कोशिश करें और जो होगा अच्छा होगा, बस इस बात को ध्यान में रखेंगे तो आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। चौथी गुड न्यूज़ की बात करें, फोर्थ नंबर की जो गुड न्यूज़ है वो यही है दोस्तों कि आपके घर में वैवाहिक माहौल क्रिएट होने वाला है। थोड़े समय के बाद किसी के रिश्ते की बात चल रही है, बहुत टाइम से कोई रिश्ता उलझा हुआ था या कोई करियर में उलझन चल रही थी, तो कोई उलझन है जिसके सॉल्यूशन की ये फोर्थ गुड न्यूज़ आपको मिलने वाली। कहीं से कोई टेंशन माइंड में चल रहा था उससे रिलेटेड गुड न्यूज़ मिलने वाली। कोई बहुत बड़ा माइंड में कुछ लोचा चल रहा था जो कहीं ना कहीं सॉल्यूशन आपको उस चीज़ का मिलने वाला। तो बहुत अच्छा समय आपके जीवन में शुरू हो चुका है। आपको बहुत ज़्यादा लोड लेने की या घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप रिलैक्स रहें। जीवन में हमेशा आगे बढ़ने पर फोकस करें, जो होगा अच्छा ही होगा। बस इस बात की कल्पना, इस बात का आ, सोच अगर आपने रखी तो आपको कभी कोई टेंशन की ज़रूरत नहीं। बस आप मानसिक रूप से थोड़ा सा कमजोरी महसूस कर रहे हैं तो किसी अनुभवी व्यक्ति के सानिध्य में रहें, वो आपके मनोबल को और आत्मविश्वास को बढ़ाएगा। आप अपने काम को सफलतापूर्ण रूप से संपन्न करने में सफल रहेंगे। विनम्र स्वभाव रखिए ताकि समाज में आपका सम्मान बना रहे। व्यर्थ के वाद विवाद और नकारात्मक परिस्थितियों से खुद को दूर रखें। साथ ही इस बात का भी ध्यान जरूर रखें कि जीवन में जो होता है अच्छे के लिए होता है। आपकी गतिविधि और योजनाओं को कोई कॉपी कर सकता है किसी नज़दीकी व्यक्ति से किसी मुद्दे पर वाद विवाद होने पर शांतिपूर्ण तरीके से आप मामले को सुलझाएं। व्यवसायिक मामलों में बहुत सचेत रहने की ज़रूरत है। थोड़ी सी असावधानी या गलती का बड़ा खामियाजा आपको भुगतना पड़ सकता है। नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने से गतिविधियों में सुधार आएगा। इस बीच देखिए मन को शांत रखें, आप अपने कार्यों पर अच्छी तरीके से फोकस कर पाएंगे और कहीं ना कहीं भविष्य से संबंधित कोई भी योजना बना करके वर्तमान गतिविधियों पर आप ध्यान दें। देखिए पिछले समय से कोई रुका हुआ कार्य संपन्न होने वाला है, कोई उत्तम कार्य की प्रणाली लाभ के नए मार्ग मिलने वाले हैं और कहीं ना कहीं योजनाएं बनाने के साथ साथ कार्य रूप देना भी ज़रूरी है। संतान का मार्गदर्शन अगर आप करते रहेंगे तो उनकी जो गतिविधियां हैं उनकी वजह से घर में तनाव व्याप्त होगा और अनावश्यक यात्रा करने से परहेज करें, घर के अधूरे काम निपटाएं और जीवन में सरकारी मामला देखिए कोई अटका हुआ है, किसी सरकारी सेवारत व्यक्ति की मदद से हल होगा, किसी खास योजना पर चर्चा होगी। इस समय अपने अधूरे पड़े हुए कार्यों को आप पूरा करने पर ध्यान दें। दोपहर बाद परिस्थितियां भी कुछ प्रतिकूल हो सकती है, बिना मतलब दूसरों की परेशानियों में ना उलझें, ना ही हस्तक्षेप करें। सरकारी विभाग किसी बात को लेकर अधिकारियों से बहसबाजी करेगा, लेकिन आपको बीच में नहीं बोलना है, आपको रिलैक्स रहना है है।
देखिए, मन का भोजन हमारे विचार है और जब तक हम सोच विचार करते हैं तब तक ध्यान नहीं कर पाएंगे, है ना। तो ध्यान एक ऐसी विद्या है जिसकी मदद से हम नकारात्मक विचारों को दूर कर सकते हैं और मन को शांत कर सकते हैं। इसलिए हमें हमेशा ध्यान करना चाहिए, मेडिटेशन, योगा करते रहना चाहिए। इससे जो आपके अंदर की नेगेटिविटी है वो बहुत जल्द दूर होगी। चलिए अब समझ लेते हैं कि क्या कह रहे हैं टैरो कार्ड्स, किस तरह की कंडीशंस आपके लिए क्रिएट होने वाली हैं और हनुमान जी आपको कौन सी खुशखबरी देने वाले हैं। अपने डर को आपको खुद को दूर करना पड़ेगा और केवल काम पर ध्यान देना पड़ेगा। जो असफलता का डर आपको सता रहा है, जो टेंशन आपको हो रही है, जो परेशानी आपको हो रही है, वो कहीं ना कहीं आपके जीवन की सबसे बड़ी हार है। तो सबसे पहले तो जो डर असफलता का आपके मन में सता रहा है उसे आप दूर करें। अंतिम लक्ष्य को ध्यान में रखें, योजना में बदलाव करें। विचारों में स्पष्टता होने से समस्याओं को सुलझाना आपके लिए बहुत आसान होगा। देखिए, जो भी परिवार के लोग हैं वो आपसे बातचीत करेंगे, जो भी प्रॉब्लम है आपकी बहुत जल्द सोल्व हो जाएगी और जीवन में आप आगे बढ़ेंगे। चलिए देखिए, हनुमान जी बहुत जल्द आपके करियर से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है, बिजनेस में जो भी प्रॉब्लम है, जो भी समस्या है, बहुत जल्द दूर करने वाले हैं। आपके जीवन में जो भी तकलीफ़ चल रही है बहुत जल्द दूर होने वाली है। जिन लोगों के साथ आपके विवाद हो रहे हैं वो भी दूर होने वाले हैं और इसका फ़ायदा भी आपको मिलेगा। निराशा और क्रोध भी आपका दूर होगा। आप लोगों के नज़रिए को समझने की कोशिश करें। परिवार के लोगों की वजह से आपकी पर्सनल लाइफ में भी कुछ बदलाव आने वाले हैं और कुछ बातें जो हैं आपको महत्वपूर्ण लगेगी तो प्लीज़ आप उन पर ध्यान ज़रूर दें। बेकार की बातों की वजह से आपका वक्त और पैसा दोनों खर्च हो सकता है। विचारों की स्पष्टता की वजह से बड़े निर्णय आप ले पाएंगे। सही व्यक्ति के साथ बातचीत करेंगे तो व्यक्तिगत जीवन में बदलाव भी होगा। जिन कामों में आपको डर महसूस हो रहा है वो ठीक होंगे। आपके प्रयत्न भी बढ़ रहे हैं। पैसों से रिलेटेड समस्या बहुत जल्द दूर होगी। जो चिंता आपको इतने टाइम से सता रही थी, जो चिंता आपको परेशान कर रही थी, वो चिंता अब दूर होने वाली है। जितना अधिक आप सकारात्मक बातों पर ध्यान दोगे, जितना अधिक आप पॉजिटिव सोचेंगे, उतना आप उत्साहित महसूस करेंगे और उतना आपके साथ पॉजिटिव होगा। काम में आप कोशिशें जारी रखें। अपेक्षा के अनुसार काम में आपके बदलाव होता हुआ दिख रहा है। फिलहाल विश्वास बनाए रखें और कहीं ना कहीं परिवार के लोगों के साथ थोड़ा समय आप बिताने की कोशिश करें, पॉजिटिव माहौल क्रिएट करें।
पैसों का इस्तेमाल थोड़ा सा सोच समझ कर करें। आर्थिक स्रोत भले ही आपका मजबूत ना हो, लेकिन बेकार के खर्च भी हो सकते हैं। मौज मस्ती पर ध्यान देते समय अपने काम को नज़रअंदाज ना करें, इस बात का ध्यान रखें। आपकी वजह से परिवार के लोगों को प्रसन्नता मिलेगी और करियर से रिलेटेड बहुत बड़ा निर्णय लेते समय आपको जीवन में फ़ायदा ही फ़ायदा होने वाला है। हनुमान जी की बहुत बड़ी कृपा है आपके ऊपर, एक विशेष कृपा बनी हुई है, जिस वजह से आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव भी आ रहा है। तो बिल्कुल टेंशन ना लें, रिलैक्स रहें, जीवन में हमेशा आगे बढ़ने की कोशिश करें। प्रोसेस ये करें कि ईश्वर ने जो आपके लिए लिखा है, जो ईश्वर की तरफ से आपको मिल रहा है, उसमें आप खुश रहें। सेकंड नंबर चूज़ करा है, उनके लिए देख लेते हैं क्या कह रहे हैं शनिदेव। शनिदेव न्याय के देवता, झूठ और सच के देवता है। जो झूठ बोलता है, जो छल कपट करके पैसा कमाता है, जो दूसरों को दुख दे करके पैसा कमाता है, शनिदेव उसका बहुत बुरा हाल करते हैं। और जो ईमानदारी से पैसा कमाता है, जो सच बोल करके पैसा कमाता है, जो कभी किसी का दिल नहीं दुखाता है, उसे रंक से राजा भी बना देते हैं। ये शनिदेव ही हैं जिनकी कृपा से इंसान तुरंत ज़मीन से ऊपर उठ जाता है, और ये शनिदेव ही हैं जिनकी कृपा से इंसान ऊपर से तुरंत नीचे आ जाता है। तो कहीं ना कहीं शनिदेव की नाराज़गी हमें दिक्कत दे सकती है और शनिदेव की प्रसन्नता हमारे जीवन को खुशहाली प्रदान कर सकती है। तो आज हम यही जानेंगे कि शनिदेव आखिर हमसे नाराज़ क्यों हैं और आखिर खुश हैं तो हमें क्या देने वाले हैं। शनिदेव नाराज़ एक ही रीज़न पर होते हैं, जब आप किसी का दिल दुखाते हैं, किसी के साथ गलत करते हैं, किसी के साथ बुरा व्यवहार करते हैं, किसी पर दादागिरी करते हैं, किसी को डराते धमकाते हैं, किसी की संपत्ति आपने बिना सोचे समझे ले ली है, किसी पर बिना वजह किसी को डरा धमका करके आप अगर कोई काम करवा रहे हैं, तो इस जगह ये आपको बहुत दिक्कत देते हैं। शनिदेव प्रसन्न होंगे तो कोर्ट कचहरी के सारे काम आपके ऑटोमेटिक सोल्व हो जाएंगे, यूँ कहें आपको वहाँ जाना ही नहीं पड़ेगा और सारे काम हो जाएंगे। दूसरा, शनिदेव अगर आपसे प्रसन्न हैं तो आपके घर में कभी कोई टेंशन नहीं होगा, कभी लड़ाई झगड़े नहीं होंगे, हमेशा खुशी का माहौल रहेगा। शनिदेव अगर आपसे प्रसन्न हैं तो आपके घर में खुशियों का माहौल रहेगा, आपके घर में कोई टेंशन नहीं रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। शनिदेव अगर आपसे प्रसन्न हैं तो जीवन में हमेशा आप सभी ऊंचाइयों को छुएंगे। जितनी भी आपने कोशिश करी है, जितनी भी आपने मेहनत करी है, सबके परिणाम आपको मिलेंगे। लेकिन अगर शनिदेव खुश नहीं है तो आपकी मेहनत आप कितनी ही कर लो, आपके कर्म आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि शनिदेव देखिए कर्मों के देता है। अगर आपने कर्म अच्छे करे तो वो आपको अच्छा फल देंगे, अगर आपने बुरे कर्म हैं तो आपको बुरा फल मिलेगा और तुरंत मिलेगा, हाथों हाथ मिलेगा।
इस बीच अगर आपने अच्छे कर्म करें लेकिन कुछ लोग आपके साथ बुरा कर रहे हैं, आप उन्हें जवाब नहीं दे पा रहे तो शनिदेव उन्हें जवाब भी देंगे, उन्हें बताएँगे कि वो कहाँ गलत है, कहाँ सही है। हर चीज़ का जवाब शनिदेव के माध्यम से उन्हें मिलेगा। तो कहीं ना कहीं ये ईश्वर की कृपा है जिसे हमें समझना होगा, ईश्वर की आराधना हमें कंटिन्यू करनी होगी। इस बीच देखिए कहीं ना कहीं पर्सनल कार्य आप बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं तो पर्सनल कार्यों को निपटाने की कोशिश करें। छोटी-छोटी नकारात्मक बातों पर तनाव लेने की बजाय आपसी सामंजस्य से आप इसे सुलझाएंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ऊर्जा और आत्मविश्वास के साथ दिन की शुरुआत करें, इससे आपको सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। पिछले कुछ समय से चल रही कोई भी समस्या हल होगी। अपने करियर को लेकर आप थोड़ा सीरियस रहें। घर की सुख सुविधाओं से संबंधित वस्तुओं की खरीदारी की योजना बन रही है। किसी पर भी आंख मूंद कर विश्वास ना करें, अपनी पढ़ाई पर फोकस रखें, क्योंकि चंचलता और लापरवाही आपको आपके लक्ष्य से भटका सकती है। बिना सोचे समझे कोई भी रिस्क ना ले, ना ही कोई उधार दे। घर के रख रखाव तथा सुंदरीकरण का काम करवाने की प्लानिंग हो सकती है। कहीं फंसा हुआ पैसा मिल सकता है। नज़दीकी संबंधियों के साथ मिलकर किसी महत्वपूर्ण मुद्दों पर विचार विमर्श होगा। बिना सोचे समझे किसी पर भी भरोसा ना करें। प्रतिकूल परिस्थिति में घबराने के बजाय समाधान ढूंढें। छोटे से मुद्दे पर कुछ वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। व्यापारिक मामले बढ़ाने की योजना में रुकावटें आएगी। होलसेल के साथ रिटेल से रिलेटेड भी काम करें और पति पत्नी के बीच संबंधों में मधुरता बनी रहेगी। कर्मचारियों की सलाह पर भी जरूर गौर करें। किसी भी तरह का लेन देन पक्के बिल के द्वारा ही करें, बाकी ना करें। मित्रों तथा संबंधियों के संपर्क में बने रहें, आपको नए नए अनुभव मिलेंगे। आत्मसात करें, आपके लिए सफलता फलदायक रहेगी। संपत्ति संबंधी विवाद किसी की मध्यस्थता से हल होगा। माता पिता का सम्मान बनाए रखें, किसी भी तरह की लापरवाही ना करें, ना ही कोई निर्णय जल्दबाजी में लें। दूसरों के मामलों में दखल अंदाजी करना आपके लिए मुसीबत ला सकता है। बेहतर होगा कि आप अपने काम से काम रखें। इस समय ज़्यादा उम्मीदें रखने की बजाय आप शांत रहें, मेहनत ज़्यादा करनी होगी, बाकी सब कुछ ठीक है। जीवन में सब कुछ अच्छा चल रहा है तो ज़्यादा लोड ना ले, ज़्यादा घबराए ना, जो होगा अच्छा ही होगा। ईश्वर की कृपा है आपके ऊपर और उसकी कृपा पाने के लिए हमेशा आपको खुश रहना है, टेंशन फ्री रहना है। वीडियो आपको अच्छी लग रही हो प्लीज़ आप वीडियो को दोस्तों लाइक ज़रूर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, साथ ही वीडियो को शेयर करो। अब देख लेते हैं कुछ और बातें आने वाले समय के लिए क्या कहना चाहते हैं शनिदेव, आपसे ध्यान से सुनिएगा दोस्तों।
प्रेरणा आपको जिनसे भी मिली, क्योंकि देखिए आपका दिल बहुत साफ है तो आपको सही जगह से सही मार्गदर्शन मिलता है। आपका मन साफ है, आपने जीवन में कभी कोई गलत कार्य नहीं करा, किसी का दिल नहीं दुखाया। जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है एक्चुअल में वो दिल के बहुत अच्छे और सच्चे इंसान हैं। हमेशा लाइफ में आपको उपलब्धि मिलती रहेगी, लेकिन फ़िलहाल इतना ध्यान रखिए कि जो संघर्ष आपने झेला है या जो झेलते आए हैं वो अब नहीं झेलना पड़ेगा।
अब आपके जीवन में बहुत अच्छा समय आने वाला है और वो हनुमान जी की विशेष कृपा के साथ ही आपके कर्मों का भी फल है। आपके कर्म अच्छे हैं तो आपको किसी से घबराने की ज़रूरत नहीं, किसी के कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जीवन में सिर्फ ये सोचे कि जो होता है अच्छे के लिए होता है और जो होगा अच्छे के लिए होगा। देखिए, फ़िलहाल जो समय मिल रहा है वो बहुत कीमती है, बस इस बात को ध्यान रखें, अपने मन को शांत करें जिससे आपकी बेचैनी दूर होगी। थोड़ा संयम रखना होगा, मेहनत के अनुसार आपको फल ज़रूर मिलेगा। निराशा क्यों हो रही है, बेचैनी क्यों हो रही है, घबराहट क्यों हो रही है, बस इस बात का बारीकी से आप अवलोकन करें। अपने व्यवहार पर भी आप ध्यान दें, बड़े निर्णय पर अमल करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। लोगों की आप पर नाराज़गी है तो उन्हें कैसे दूर करें, इस बात पर भी आप थोड़ा सोचें। भावनात्मक उतार चढ़ाव है, आपके व्यवहार की वजह से आपको नेगेटिविटी महसूस हो रही है, इस बात का भी ध्यान रखें। तो कहीं ना कहीं नेगेटिविटी की वजह से ही आपके जीवन में बहुत सारी चीज़ें नेगेटिव हो रही है। तो हमें सबसे पहले पॉजिटिव थॉट रखना होगा और पॉजिटिव थॉट के साथ हमें जीवन में आगे बढ़ने पर ध्यान देना होगा, ठीक है। और देखिए, एक चीज़ और हम आपको बता दें कि दूसरों से अधिक आप खुद के काम पर ध्यान दें, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हम लोगों से कंपैरिजन्स करते हैं। लोगों से कंपैरिजन्स करना ही हमारी सबसे बड़ी कमजोरी है। हम ये देखते हैं कि उनके पास ये है, उनके पास वो है, हमारे पास ये क्यों नहीं है। हम हमेशा लोगों को देखते हैं, हम जो चीज़ हमारे पास है हम उसमें खुश नहीं होते, जो चीज़ फ़िलहाल भगवान ने हमें दी है हम उसमें खुश नहीं होते। हम लोगों को देख देख के जलते रहते हैं, लोगों को देख देख करके हम सोचते रहते हैं, जिस वजह से हमको तनाव होता है। और यही हमारे जीवन की सबसे बड़ी भूल है, यही हमारे जीवन की सबसे बड़ी कमजोरी है। देखिए, हनुमान जी आपके ऊपर बहुत बड़ी कृपा करने वाले हैं। आप चाहते हैं कि पॉजिटिव सोच हो तो बहुत जल्द आपकी पॉजिटिव सोच होगी, बहुत जल्द आप जीवन में आगे बढ़ेंगे और लाइफ में वो उन्नति, वो मुकाम आप हासिल कर लेंगे जिसके लिए आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। खुद का बैंक बैलेंस होगा, खुद की गाड़ी होगी, खुद का मकान होगा, खुद के दम पर आप ये सब चीज़ें कर पाएंगे। बस थोड़ा सा थोड़ा सा समय आपको मेहनत में और अपने कर्मों पर देना होगा। देखिए, जिस इंसान की नीयत अच्छी होती है, जिस इंसान की सोच अच्छी होती है, उसे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होती, उसे कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं होती, सब कुछ ईश्वर को, ईश्वर उसे उसके कर्मों के आधार पर दे देगा। ठीक है, इसी तरीके से तो जीवन में काफ़ी चेंजेस आपको महसूस होंगे। हनुमान जी की विशेष कृपा भी आपके ऊपर होने वाली है। नकारात्मक विचारों से आप खुद को बाहर निकालें। जो भी नई प्लानिंग हो रही है, नए अवसर मिल रहे हैं, उन पर ध्यान दें। अपने विचारों और कामों के परिणामों पर नज़र रखें। यदि आप अपनी परिस्थिति को बदलना चाहते हैं तो प्रयत्न करने का तरीका बदलने की कोशिश करें। अपने स्वभाव के नकारात्मक पहलुओं को समझें।
जो बातें आपने तय की है उनकी वजह से दिक्कतें हो सकती है। अभी कई बातें स्पष्ट होनी है। लोगों की आलोचनाओं से डरकर अपना नुकसान ना करें। आध्यात्मिक बातों पर ध्यान देने की वजह से पुराने कामों का असर आपके जो भी जीवन में गलत असर हो रहा था वो दूर होने वाला है। खुद को मानसिक रूप से मजबूत रखें। निर्णय लेने की आप कोशिश करें, आपके जीवन में बहुत जल्दी बदलाव होगा। इसी बीच देखिए, अगर कुछ करना चाहते हो लाइफ में, कुछ नया करना चाहते हो तो बिना सोचे समझे रिलैक्स होकर के आप कार्य की शुरुआत को कर दें, ठीक है। देखिए, जीवन में सुख शांति चाहते हो तो कभी भी अपने पद, धन और सुंदरता का घमंड मत करना, क्योंकि समय कभी भी बदल सकता है। इसलिए कभी भी इन चीज़ों का घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ नाशवर है। सुख और दुख कभी स्थायी नहीं होते। मुश्किल समय में आप सावधानी रखें और धीरे-धीरे ही सही, लेकिन आगे बढ़ते रहें। जब समय थोड़ा मुश्किल होता है तो कमज़ोर व्यक्ति काम ना करने के बहाने खोजने लगता है, लेकिन साहसी व्यक्ति आगे बढ़ने के नए-नए रास्ते खोजता रहता है। किसी का भरोसा जीतने में हमें वर्षों लग जाते हैं, लेकिन एक गलती से, मात्र एक गलती से वर्षों पुराना भरोसा टूट जाता है। इसलिए ऐसे काम ना करें जिनकी वजह से किसी का भरोसा टूट सकता हो। अपना लक्ष्य पूरा करना चाहते हो तो दूसरों के काम पे नहीं, अपने काम पर ध्यान दो। दूसरों के जीवन पर ध्यान दोगे तो हमेशा टेंशन लोगे, हमेशा परेशान होगे और जीवन में हमेशा टेंशन फ्री नहीं रह पाओगे, कभी टेंशन फ्री नहीं रह पाओगे, हमेशा आपके माइंड में लोड रहेगा। इसी बीच देखिए दोस्तों, कुछ चीज़ें और समझिए कि धन संपत्ति बर्बाद होने से व्यक्ति सिर्फ निर्धन होता है, लेकिन जो लोग समय की बर्बादी करते हैं उनका सब कुछ खो जाता है। इसलिए हमें समय की वैल्यू को समझना चाहिए और जीवन में कभी घमंड नहीं करना चाहिए, चाहे हमारे पास कोई भी चीज़ हो, किसी भी तरह का हमारे पास योग्यता हो, किसी भी तरह में हम माहिर हो, किसी भी चीज़ में हम आगे हों, लेकिन हमें कभी किसी चीज़ का घमंड नहीं करना है। जीवन में हमेशा अच्छी सोच रखना, अच्छी सोच के साथ हमें आगे बढ़ना है और लाइफ में सारे कार्य अच्छे करते हुए टेंशन फ्री होकर, रिलैक्स होकर के जीवन में जो होगा अच्छे के लिए होगा, ये सोचते हुए अगर आप कार्य करोगे तो कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी, कभी कोई प्रॉब्लम आपको फील ही नहीं होगी। इस बात का ध्यान रखें। व्यक्ति शुद्ध विचारों के साथ बोलेगा या काम करेगा तो उसकी परछाई की तरह खुशी उसका साथ कभी नहीं छोड़ेगी, उसके अच्छे कर्म, अच्छे फल उसका कभी साथ नहीं छोड़ेंगे। इसलिए जीवन में हमेशा अच्छे कर्म करो, अच्छा ही होगा। आपका जीवन कितना लंबा है ये मायने नहीं रखता, मायने ये रखता है कि आप कैसे जीते हैं, उदासी और चिंता या आनंद और खुशी के साथ, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। जिस शरीर के साथ हम पैदा हुए उसके जिम्मेदार हम नहीं हैं, परंतु जिस चरित्र और किरदार के साथ हम विदा होंगे उसके पूरे जिम्मेदार हम हैं।
इस शरीर को अगर हम लेकर के आए हैं तो उसमें हमारा कोई कसूर नहीं है, लेकिन हमारे चरित्र, हमारे स्वभाव को बदलना हमारे हाथ में है और उसे बदलना चाहिए। जब तक आपको ये बातें समझ में नहीं आएगी तब तक आपके जीवन में परिवर्तन नहीं हो पाएगा। ठीक है, देखिए, जब तुम ईश्वर का ध्यान करते हो तब एक समय आने पर उसके पास होने का तुम्हें अनुभव भी होगा। हल्की सी खुशबू उसके आने का रास्ता आपको समझाएगी। जितना हो सके खामोश रहें, खामोश रहना ही अच्छा है, क्योंकि सबसे ज़्यादा गुनाह इंसान से उसकी जुबान ही करवाती है। इसलिए जितना हो सके कम बोलो, जितना हो सके चुप रहो, है ना। बुद्ध से किसी ने पूछा कि जहर क्या है, तो बुद्ध जी ने बहुत सुंदर उत्तर दिया, जिंदगी में ज़रूरत से ज़्यादा कुछ भी हो वो जहर है, चाहे वो सत्ता हो, धन हो, भूख हो, लोभ हो, अभिमान हो, आलस हो, महत्वाकांक्षा हो, प्रेम हो या घृणा हो। ज़रूरत से ज़्यादा जो भी चीज़ हमारे जीवन में मौजूद है वो सारी हमारे लिए जहर है। इसलिए इस जहर को त्यागो और जीवन में हमेशा आगे बढ़ो। ज़िंदगी में दो बातों की गिनती करना छोड़ दोगे तो हमेशा सुख ही सुख मिलेगा, खुद का दुख और दूसरों का सुख। इससे आपकी ज़िंदगी आसान होने लग जाएगी और बहुत आसान दिखाई देगी। ध्यान से तुमने क्या हासिल किया, जो आप अपन ध्यान करते, जो मेडिटेशन क्या करते हैं वो ध्यान से सुनिए, उससे आपने क्या हासिल होता है? कुछ नहीं, हम बहुत कुछ खोते हैं। हालांकि हम आपको बता दें कि क्रोध, चिंता, अवसाद, असुरक्षा, बुढ़ापे का डर और मृत्यु, ये सारी चीज़ें हम ध्यान की वजह से खोते हैं। चिंता खो देते हैं, बुढ़ापे का डर खो देते हैं, आलस्य को खो देते हैं। तो हमें ध्यान करते रहना चाहिए। जो जितना शांत रहता है वो उतना ही गहराई से अपनी बुद्धि का प्रयोग कर सकता है, है ना। सुबह की पहली सोच वो हो जो आप बनना चाहते हो। ध्यान रखें, आपका हर संकल्प आपके भाग्य की रचना करता है। आप जैसा सोचेंगे वैसा फल आपको मिलेगा। अपने खिलाफ बातें खामोशी से सुनो, यकीन मानो वक्त बेहतरीन जवाब देगा। जिसे आप जवाब नहीं दे पा रहे हो उसे वक्त ऐसा जवाब देगा कि आप सोचते रह जाओ। लेकिन थोड़ा सा रुको, थोड़ा सा समझो, थोड़ा सा शांत रहो। बनना है तो पानी की तरह बनो, जो अपना रास्ता खुद बनाता है। बाकी पत्थर तो लोगों का रास्ता सिर्फ रोकने का काम करते हैं। उम्र में चाहे कोई बड़ा हो या छोटा हो, लेकिन वास्तव में बड़ा तो वही है जिसके दिल में सबके लिए सम्मान है, प्रेम है, प्यार है। वही इंसान बड़ा है।
समय और स्थिति कभी भी बदल सकती है। कभी भी किसी का अपमान ना करें, ना ही किसी से तुच्छ शब्द में बात करें। आप शक्तिशाली हो सकते हैं, पर समय आपसे कई ज़्यादा शक्तिशाली है। इस बात का विशेष ध्यान रखें और जीवन में हमेशा अच्छे कर्म करें, अच्छे विचार रखें तो आप आगे ज़रूर बढ़ेंगे। जो कह दिया वो शब्द थे, जो नहीं कह सके वो अनुभूति थी, और जो कहना है मगर कह नहीं सकते वो मर्यादा है। इस चीज़ को समझे, बहुत खास लाइन में बहुत ज़्यादा बातें लिखी हुई है, मात्र तीन चार लाइन, लेकिन बहुत सारे शब्द, बहुत सारी बातें, बहुत सारे अनुभव छुपे। जो कह दिया, हम किसी को अगर कुछ कहते हैं तो वो शब्द है, जो नहीं कह सके वो अनुभूति थी, जो नहीं कह सके, और जो कहना है मगर कह नहीं पा रहे वो मर्यादा है। मतलब अगर किसी के बारे में हमें कुछ पता है लेकिन हम उसे नहीं बोल पा रहे, इसका मतलब यही है कि वो बात किसी के अहंकार को, किसी के सम्मान को ठेस पहुंचा सकती है, तो हमें अपनी मर्यादा में रहना आता है। जो कह दिया था उसे हम रोक नहीं सकते, लेकिन फ़िलहाल हमें सोचकर समझकर काम करना होगा। देखिए, विश्वास तो दर्पण है, तोड़ो तो पहले जैसा रूप नहीं और जोड़ो तो पहले जैसा अक्स नहीं। बस इस बात को ध्यान में रख के चलोगे तो जीवन में कभी हार नहीं होगी। मन में हमेशा जीत की आस होनी चाहिए, नसीब बदले या ना बदले, वक्त ज़रूर बदलता है और वक्त बदलना सिर्फ और सिर्फ आप ही के हाथ में। वीडियो अच्छी लग रही हो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें। जय जय श्री महाकाल, जय श्री श्याम, हर हर महादेव।